हेलो स्टुलेंट्स वालिकम तो ग्यान दुक्ति कॉलेज यूट्यूब चैनल हम भी ऐसी फाइनल यह न्यूक्लियो फ्रिजिक्स की लास्ट यूनिट को कर रहे हैं आज हम सिंक्रो साइक्रोटोन की थोड़ी सी जो मैथमाटिकल कैल्पूरेशन्स थी वो रह गी हैं वर्किं हो धुभून देखों सिंक्रो साइक्लोटोन की स्ट्ऩर कैसे होती हैронik भीठे डिए उसको आगे क्या किया जाता है किसी उएल्टर नेंटेशिं प्रिंट्चिक्विंसी नंक्त किया जाता है की अदर किअ जाता है और यहां पे क्या आता है पूरे पूरे चेम्बर कि अंदर वाक्यूम क्रीएट किया लत एक पूरे पूरे शेंटर में जैसे आया नाता है इसकी polarity change जती है, magnetic field इसके अंदर यहां पे magnet supply की जाती है, end to us, और magnetic field होता कैसे है, magnetic field is perpendicular to the velocity of the I, जो भी इसके अंदर इसको accelerate करणा और फिर इसके अंदर spiral motion करता है और acceleration मिलता है, जब maximum acceleration मिल जाता है, उसके बाद क्या आता है चार्ज पार्टिकल जितनी बार वो डी से बाहर निकलेगा और जितनी बार वो डी के अंदर एंटर करेगा इन दोनों केस में उसको हर बार इनर्जी बढ़ेगी और वे इसे चीज़े भी आप देख चुकिए जोब मैक्सिमम अनर्जी ओती है इसे बाहर निकले और इसको टार्गेट के उपर क्या कि करवाया जाता है और टार्गेट पर होता कि अब रस्ट होता है कि इनका आइंस का जिन आइंस की इनर्जी बहुत स सब्सक्राइब का एक अपडेटर वर्जेंगे इसके इस का क्या करना यह किया जा सकता था दूसरा आसी की इस को किया गया इस concept को कैसे किया गया कि यह जो AC wave है वहाँ पे 0, sorry 0 यह 3rd position दिखाई तिल मैंने 4th position दिखाई थी इन 2 positions के बीच में oscillate करता रहे ताकि वो negative potential में जाके phase out की condition कभी न बले फेज आउट की condition मतलब frequency of iron और frequency of AC source के equal ना और यह तर फेज आउट की condition या synchronization का violation होना तो AC voltage को इस तरीके से यह पर change किया जाता है इस particular time पे कि हर बार particle की velocity बढ़े जब वो इस से बाहर निकले और इस सिंक्रोट्रों में acceleration कैसे मिलता है जैसे कोई आयन इस दी से बाहर निकलता है तब उसको acceleration मिलता और दी की अंदर एंटर करते time दोनो time acceleration मिलेगा क्योंकि polarity change होगी जैसे बाहर निकलेगा electric fields यानिकि इधर साइड वाला जो AC वर्टेस की polarity change यानिक करन यह surface D की उसको attract करेगी आयन को जिसके करन आयन डी के अंदर एंटर करें और बाहर निकलते time पी सेम प्रोसस्स होते हैं ठीक है तो reality में यहां पे जो deflector लगे होते हैं यह दो deflector एक यहां पे magnetic deflector लगाता है कि यह दोनों का काम यह होता है कि जब synchroton के अंदर ओल्मोस्ट पचास हजार साइकल लगाते हैं इतने ज्यादा चक्कर लगाने के बाद क्या आइन की energy बहुत ज्यादा बढ़ जाती है तो इन दो deflector का यूज इस लिए क्या जाता है कि वह ब्रस्ट करवा सिखें कि इसके अपर target के उपर ब्रस्ट मतलब मैंने आपको बढ़ बताया था कि candle bombarding का मतलब है इश तरीकेसे पूरीकी पूरी सर्फेस पे ग्याना ब्रस्ट का मतलब हो था साारे के सारी आयल एकह पॉंट पर आजाना सिन्क्लोट्रोण आइक में तक फरक है कि नहीं पर lust और बबाडिक होती है बाखी जो बिफ्रेंसेस आएंगे वो अपने आगे करते हैं अब इसके क्या करते हैं अब अपने को पत्रा है कि इसके अदर एक तो लोग रहा था और दूसरा इसके अंदर काम कर रहा है इलक्तरिक फिल्ड क्या से है और इलक्तरिक फिल्ड क्या किया गया बार-बार बार चेंज क्यों किया गया synchronization की condition को obtain करने के लिए अगर हम synchronization की condition को obtain नहीं कर पा रहे थे तो cyclotron fail हो रहा था fail कैसे हो रहा था m is equals to क्या होता है qb upon 2 pi m है ना तो जैसे-जैसे velocity tends to c मतलब हम जब जैसे-जैसे relativity की बात करते है velocity c को approach करते है तो हमारा mass क्या आ जाता है m is equals to m0 root 1 minus v square upon c square मतलब velocity tends to c होने से c के बरापर भी c के c से जाता है या c की और approach करने से बरापर होगी तो यह 0 हो जाएगा एक ऐसे होगा आप mathematical calculation लगा v square upon c square if v is equals to c then root 1 minus 1 बन जाएगा that is 0 ते और mass will be 0 ठीक है sorry infinity something upon 0 मास हर बढ़ रहे हैं अगर mass बढ़ रहे हैं तो मुझे पते हैं mass बढ़ा और frequency क्या होगी घटेगी जिसके कारण time period कितना लेगा जादा लेगा कोन जादा time period लेगा आया लेकिन साइक्रोडरान में आपने जो ac source लगाया उसकी frequency तो क्या रहती है अगर fix रहती है तो आयन जादा time लेगा तो ग्याप के अंदर तब आएगा जब तक हो सकते हैं हो सकते हैं कि electric field और charge particle की velocity की direction सीम हो यह भी हो सकते कि दोनों की direction opposite हो अगर सेम हो तो acceleration मिलेगा no doubt लेकिन अगर दोनों की interaction अलग-अलग हो गई तो हमें पता है कि क्या काम करना शुरू करेगा retardation force काम करेगा retardation शुरू हो गाई यानि टी अक्सिलरेशन शुरू हो जाएगा तो अग्सिलरेशन का जो काम था वह फुल्पिल नहीं हो पाएगा और इसी चीज़ को फुल्पिल करने के लिए मारे पास क्या है था synchron क्या क्या है सिन्ख रो साइकलोडोडों तो का नाम भी क्या था frequency modulated cyclodrone मतलब frequency of AC सोर्स को modulated किया गया इस तरीके से change किया गया कि आय बहुँआ क्या करें अग्सिलरेट करें यान कि किस कंडिशन में हमेशा synchronization की condition में रहे synchronization की condition मतलब frequency of पर्प करません शहां कि बती से से दोनों प्राबर मतलब कि अंदर सिसे से लगत consumers in टीज़गे, में से सबस्क्राइब को बाड़े, हर लाझे स्वीरोषी बार बड़े, इननिकी वेलोषी कि डिरेक्शन क्या रहें से रहनी चाहिए तो यह चीज क्या है सिंख्रोट्रोन का यह बेसिक सा आपको एक बार मैंने फिर से आज फिर से बता दिया वैसे मैं कल भी आपको बोर टेप से बता चुकिए हूं फेस्टेबलेटी भी हम कर चुके हैं तो ऐसी कोई चीज नहीं तरहाएं से निकालेगी है ना उसी तरीके से यहां पर फ्वांटी को फाइंड आप करेंगी जिनका यूस नुमेरिकल में होता है और यह टोपिक आता है तो इन पारामेंटर को सबको आपको अपनी नोट्बुक के अंदर करके दिखाने हैं शीट के अंदर थीक है तो अभ ने सारी क्रोट्रोन फेल होता है और फिर स्प्रोट्रोन जो है पिक्चर के अंदर आता है किसे आता है तो वह सारी चीज़ यह जो मैं आपको बीकार चुब आप अब मुझे पता है कि Magnetic field जो पोर्स होता हो कैसा होता है qv cross b यह कैसा iso फिर के रहां मुझे पता है that magnetic field okee की एंसे किarsa के है Mr. मतलब सअ कि भी फिर कीक्रीव मुझे पता है qvb Sine Theta यहाँ से F की value क्या वे? QVB Sine 90 डिगरी P42 Pender sitting perpendicular मतलब theta कितना हो गया? 90 डिगरी अगर theta 90 डिगरी तो F की value क्या वे? Q V E or B Sines 90 is 1 इसको आप देने equation number 1 पिर आप theoretical लिखोगे क्योंकि मुझे पता है हमें पता है कि magnetic field क्या काम करता है कि मैंने टिक पुड का काम क्या है सर्कुलर मोशन देना है ना सर्कुलर या स्पायर रड़ मोशन किसको देना आयंस को और अगर आपको यह चीज नहीं पता तो आप फस्ट यह के यूनिट आपने फस्ट यह में आई थी यह सारे के सारे टोपिक्स आपको परवाए जा चुक यह सब आप कर चुकियों जिसमें अलग-अलग एक्वेशन पाथ साती थी कभी आयन सर्कुलर पाथ पर जाता है यानि कि हैलिकल मोशन करता है कभी वह सर्कुलर कभी स्रेट लाइन कभी वह पैराबोलिक जैसी इक्वेशन साती है महां पर आपने चीज कर रखी है तो मैं आ जो सेंट्रीपीटल पोर्स होता है वह भी कभ काम करता है जब हम कैसी मोशन कर रहे होते हैं सर्कुलर मोशन करते हैं तो अपने को पता है तो फिर सेंट्रीपीटल पोर्स किसके एकवल आएगा कि इसकी वेल्यू आपको पता है यह कब करता है यानि कब सेंट्रीमिटल पॉर्स आता है वारे पास जब हमारी मोशन कैसी हो रही है सर्कुलर मोशन हो अगर सर्कुलर मोशन होती हो उस करता है मगनेटिक फिल्ड काम क्या कर रहा है सर्कुलर मोशन देना मतलब दोनों एक दूसरे से क्या होगी इक पर लोंगे तो फ्रों मेंशन नमबर यह चीज़ें आपको थेयोरेटिकल लिखनी है तो अपने को पता है मगनेटिक फिल्ड एस सेंट्रीमिटल फोर्स पी काम कर कि वी फ्रोम इक्रेशन वन एंट्टू लिख देना यहां पर वन एंट्टू क्यूगी पी किसकी इकवल आता है एम वी स्पूर अपॉन आर के एक वी से एक वी कैंसर तो बच्चा क्या मेरे पस क्यूवी इस इकवल स्टू एम वी अपॉन आर यहां से आप दो चीज़ें कर सकते हो एक वी कि वैल्यों कितनी आएगी कियू फ़िया अपॉर और दूसरी किया फांट कर सकते हो आर की वैल्यों कितनी आएगी अब देखो अपने इनको को एक्वेशन देलो इसको एक्वेशन नमबर अब मुझे पता है कि सिंक्रोट्रोन क्यों पिक्चर में आया जहां पर हो relativity की बात कर रहे थे, मतलब हमारा V tends to C, V is equals to C और V is approaching to C, और V is more than C मतलब उस condition में हमारे पास किसकी condition है? साइक्लोट्रोन की fail होने की, फिर हमें जरूरत पढ़ी कि इसको किसी तरीके से set करने है इसके लिए नया instrument आगया जो synchronization की condition को बनाई रखे सिंक्रोनाइजेशन की condition बनाई रखने वाला साइक्लोट्रोन था, इसलिए इसका नाव सिंक्रो साइक्लोट्रोन रखा और frequency modulated क्यो रखा, यूँकि frequency को modulate करके साइक्रोनाइजेशन की condition को बनाया रखना था, अब हमारी V tends to C है, मतलब पूरे की पूरे तो मुझे पता है यह दो इक्वेशन साब जाना रखना मुझे पता है कि उमेगा इंट बार हता है होता है और मेरा भी निकला कितना है कि यूबी एपोन आर निकलेक्शन जो भी निकला प्रेख थे क्योंगी आर अगर मुझे उमेगा को find out करना है मुझे क्या निकालना है frequency of iron frequency of iron के लिए मुझे पता है अगर मैं किसी तरीके से उमेगा इंको निकालना है तो मुझे उमेगा के अंदर रिलेशन पता हो कितना अधर टूपाई है तो वहां से मैं frequency of iron किस तरीके से यह कितने चक्कर लगाते है यह आयन के जो चक्कर है इस पर इपेंड गर लें किसी डीज के अंदर तो वह चीज़ देखने है मुझे पता है उमेगा इस इक्वल्स टू क्या बनेगा भी वाय आर बनेगा तो मुझे एक्वेक्शन नूंबर थर्ड भी से पता है थर्ड ए बोट वी तो यहां से वी बाइ आर इस इक्वल्स टू मेगा इस इक्वल्स टू क्यू बी अपॉन एम बनेगा अब मुझे क्या पता हूं सी की अपरोच जारे अगर मैं इस इक्वेशन को सी स्कुएर से मल्टिप्लाइब डिवाइड गर दूँ तो यह कोई भी फुरक ने पड़ेगा तो यहां पर उमेगा क्या बनेगा Q B C स्कूर अपॉन M C स्कूर यह चीज़ बनेगी अब Einstein मास रिलेशन मुझे एक चीज़ बताता है यह चीज़ में एंदर लिखते हूं Einstein मास रिलेशन वो मुझे क्या बताता है energy is equal to किसके इकवल होती है M C स्कूर की है ना तो यहां पर वही चीज़ बन रही है तो उमेगा किसके इकवल आजाएगा उमेगा is equal to Q B C स्कूर अपॉन E यही चीज़ बनेगी अब मुझे एक और रिलेशन पता है अगर आपको नहीं पता तो आप इसको डिराइज करते हैं अब मुझे तो यह भी नहीं पता चाल सकता आपको पता है यह देखो एक और रिलेशन होता है energy is equal to कितना होता है large stop Flour की स्कूर मुझे बनीचिशन की पावर होई यह चीज़े आतीग रिलेशन तो इस रिलेशन को आपने सब्सक्राइज बने स्कूल करके धेख लिए कि यह ही है यह रिलेशन होता है मुझे energy पता है यह कितना आता है mc2 मुझे m की value पता है कितना आता relativity की बात कर रहे हैं यानि कि साब एक शिप्ता मैं आपको इस चीज़ यहां पर ड्राइब करके दिखा रही हूं ठीक हो किस तरीके से होती है m0 root 1-b2 upon c2 into c2 मैं कि इसको solve करने के लिए इसको e2 कर देते तो मुरे पास क्या एगा m0 square c2 1-b2 upon c2 तो यहां से क्या बनेगा e2 की value m0 square c2 upon c2 minus v2 upon c2 यहीं चीज़ आ रही है यह e2 की value बनी है अब मुझे p पता है p कितना आता है m into v that is momentum mass into velocity अब इसी को मैं क्या करूं c2 में convert करूं तो मैं pc यह m2 कितना आएगा इसको क्या लिख सक्ति हूं m0 upon root 1-v2 upon c2 लिख सक्ति हूं इंटू में एक v चलता है तो यहां से p2 कितना बलेगा m0 square v2 upon 1-v2 upon c2 यहीं चीज़ बतेगी अब मैं क्या करूं p2 into c2 कर देते हूं यहां पर क्या बचेगा m0 square v2 c2 upon 1-v2 upon c2 मैं चीज़ लिख सक्ति हूं c2-v2 upon c2 to c to c cancel तो यहां से p2 c2 की value कितनी आई है m0 square v2 upon c2-v2 अब इंदने equation को कटाओ e2-p2 यह एक्जाम के point of view से नहीं है तो यहां से इसकी value क्या आईगी m0 square एक c2 बढ़ा है v2-c2 तो देखते हैं इसकी value क्या आगती है यह e2-p2-c2 करते हैं आपने देखो इसको क्या से करते हैं उसको next slide पर लिख यहां पर थोड़ा जाद ही खच्रा होगा यह आपको paper में नहीं लिखना मैं आपको m0 square c square upon c square minus v square p square c square की value क्या है m0 square v square upon c square minus v square यहां से मैं e square minus p square करू t square c square तो उसकी value क्या है कि m0 square c square upon c square minus v square minus m0 square v square upon c square minus v square तो यहां से इसकी value क्या बढ़ेगी मैं m0 square और c square minus v square ले लों को मल तो यहां पर क्या बचेगा c square minus v square है ना तो यह दोनों तो आपकोस में cancel out होगे कुछ तो बल्गती हुए है यहां पर c की power 4 e square m0 square क्या गलती है इस चोटी सी कहीं न कहीं कोई mistake है तभी यह चीज़ें cancel out नहीं हो पा रही है देखो गलती तो हुई है गलती हुए है इस जगा पे यहां पे देखो अपने ने क्या किया यह c square और c की power 4 से काट दिया यह कटेगा कैसे यह तो अपर ही जाएगा m0 square c की power 4 upon c square और यह वाला c square तो उपर चला जाएगा जिसके कारण यहां पर बनेगा c की power 6 बनेगी कैसे यह बना यह चीज़ मैं आपको यहां पर दिखा रहें e square is equal to m0 square c की power 4 upon c square minus v square upon c square तो यह ऐसे होता है m0 square c की power 4 और यह वाला उपर चला जाएगा और इधर वाले अंदर वालों कांदर मॉल्टिप्राइब इसके बन में बन मादा जाएगा तो यहां पर c की power 6 चला जाएगा ना यहीं गलब की हुगी है इसी के कारण यह सैट नहीं आरी है यहां पर c की power 6 बना सेम चीज़ यहां पर अपने गलब की है c square to c square काट दिया यह कटेगा नहीं फिर से यह c square तो जाएगा यहां पर इसको बन मैंने में उर्पस क्या बजेगा इंट कि पावर 4 अब इसको आरिक शोल कुरते जोट माइनस इसकी c square कूप ना जाएगा C square बच्चा, minus V square upon C square minus V square यह दोलों आपस में cancel आओ तो यहां में क्या बच्चेगा M0 square C की power 4 is equals to E square minus P square C square यहां से E square की value क्या आएगी M0 square C की power 4 plus P square C square यहां से E की value कितमें आएगी root में M0 square C की power 4 plus P square C square तो यह value आती है जो अपनोंने यहां पे put कर दी है इस जगा पे E की value तो मेरे पास E की value कितनी आएगी है चीज़ अगर आप परना चाहाँ तो आप पर लेना तो आप डराक्ट देगे हो या रिलेशन लिखोगे E square is equal to this E is equals to root this यहां से आपना रखते हो भी लिख सकते हो तो omega की value कितनी आएगी QB upon क्या value आ रही है QB C square upon E और E की value मैंने यहां पे यहां पे इसके अंदिर value पुट कर गे है तो उसकी value कितनी आएगी P square C square plus M naught C की power 4 और यहां से frequency कितनी आजाएगी we know that omega is equals to 2 pi F तो यहां से frequency कितनी आएगी omega upon 2 pi हो जाएगी QB C square upon 2 pi root T square C square plus M naught square C की power 4 यहां P square C square को kinetic energy लिखा गया है तो अगर यह kinetic energy हो तो F is equals to QB C square upon क्योंकि यह तो rest mass energy को show कर रहा है तो बाकी बची total energy होती कितनी है E is equals to K E plus P यह होता ना यह potential energy plus kinetic energy तो जिस energy के इंदर rest mass है मतलब potential energy पे mass को show कर रहा है के स्कूर प्लस M naught square C की power 4 और यहां से हम radius अगर निकाल ले है तो equation number 3B से मेरे पास radius कितनी आई है देखते हैं अपने radius R is equals to Mb upon Qb इसको बागे solve करते हैं जापे क्या concluded हो C concluded Mb upon Qb तो यहां से R की value क्या है Mb मुझे पता है momentum बनता है P upon Qb यहां पे अगर मैं क्या करूँ अब C square से multiply कर दो कि मुझे C square वो include करना है यहां मैं C से multiply कर दो क्यूं R is equals to PC upon Qbc कर दिया ठीक है? और मेरे पास एक value आई है E square is equals to root P square C square minus M naught square C की power 4 यह equation बनी थी हो E square minus P square C square is equals to M naught यह plus में है M naught square C की power 4 और यहां से अगर मैं P square C square ही इदर लिखनू P square C square is equals to क्या बनेगा यह? E minus मन जाएगा M naught square C की power 4 तो यहां से PC की value क्या है? root E minus E square minus M naught square C की power 4 मन जाएगी यही PC की value यहां पर फूट कर देते हैं जिससे हमारे पास क्या आएगी? kinetic energy आजाएगी R की value कितनी आएगी? root E square minus M naught square C की power 4 upon Q B C तो यह क्या है? Synchro Cytron के लिए circular path पर घुमने वाले IN की radius आई है और यह circular path पर घुमने वाले IN की क्या ही है? frequency आई है IN की आवरिती frequency विक्रियम है और यह क्या है? IN की radius IN की है circular path की radius किसके अंदर? Synchro Tron तो synchro or cyclotron यहां पर हुआ पूरा synchro cyclotron और अगर cyclotron की comparison करें तो वेरे पास comparison से क्या छीज़े बनी है? मैं यहां पर comparison करवा रहे हूए यहां पर मैंने लिखा synchro synchro का मतलब क्या है? synchro cyclotron हुरी यहां पर मैं लिख रही हूँ हुआ हैं इसको बार-बार चेंज लिए और है और इसके इंदर इंदर कितनी रही और कितना रहता है जितनी स्ट्रेंद का लगा गया यहां पर मेंग्नेक्टिक फिल्ड भी रहता है मतलब स्काइक्रोट्रोन में दौनों चीजे कॉंसें और एक नौट कॉंसेंट और बाक्षी चीजें सेम है कि मेंग्नेक्टिक फिल्ड यह अपने को शाट्रिपिटल फोर्स की तरह काम करते हैं तो अपने हमारा नेक्स्ट इस पर एक दो चीजें जो देख रहते हैं तो सिंक्रोट्रोन की देखें दरियेते पहले फिर में चुरू करते हैं तो यहां कि में पर इस अड्वांटिकल को कभी भी अग्जिलरेट नहीं कर वाएगा क्यों क्योंकि डीज की पोलारेटी चेंज होती है तो बार बार पोलारेटी होने पर हिंए आयन को मिल रहां उदासी इंकन को कभी भी एक्जिलरेट नहीं कर पकाता प्लीट करके बाद करेगा बोल्स के साथ तकराके अपना सारा का सारा टाइम खतन कर देगा और यहां पे एक और कमी है कि आप भूंबार्डिंग नी करवा सकते अपने को क्या मिलेगा आएंस वेशा ब्रस्ट करेंगी मतलब एक पॉइंट पे आके सारे के सारे आपके किसी टार्गेट के ब्रस्ट सब्सक्राइम तो पुछ पार्ट करेंगे रिकालने को ने सब्सक्राइब करें कुछ ने कंडिंगे मिशा ने एकला सकते रही पॉर्बात किकलेर शुल्देने कर salvage मांटी कर सकते हैं फोटें पाहला थे की पर नदरनों की अपस में का पैरे किर्से कि सकती है कि से कमिया भी है कि लिखनी है और इसके ik कि बात कर सकते हैं जब रिलेटिविटी पर जाते हैं उतनी जादा कर सकते हैं नाकि उनको तर्टेशन फोर्स मिलेगा मतलब उनको क्या किया जा सकते हैं उनको भी हम एंगिलरेट कर रहा सकते हैं तो यह पर वोल्टेज जो है अलक्त माँगी एसी वोल्टेज यूज़ कर सकते हैं तो यह से इंक्रोट्रोन कम्लीट होता है तो बेटा थरॉन करते हैं बेटा ट्रॉन क्या है इसको इलक्ट्रोन एक्सिलरेटर्स भी बहुत सब्सक्राइब है कि विटा ट्रोन आया क्यों और साइक्रोट्रोन दोनों की एक कमी थी जो मेल कमी थी कि यह एक्ट्रोन को एक्सिलरेट नहीं कर सकते थे कि इसलिए आया कि इसलिए आया कि दोनों की कमी को पूरा किया जाके चलूर आज ऐसा अजला कि तो कार सकते ही यह एक्सिलरेट कर सकते हैं अब देखों कहसे तवरी बेंक्त रसकते हैं और इंदर 3ग्ट्रальных को क्या के जाते हैं हाई एनरजी तक एक्जिनरेट किया जाता है मतलब इनकी विलोस्टी को क्या किया जाता है बढ़ाया जाता है ठीक है बिटा ट्रों में क्या किया जाता है इलेक्ट्रों को किसी हाई एनरजी तक एक्जिनरेट किया जा सकता है मतलब उनकी velocity को बढ़ाया जा सकते हैं और fast moving जो electrons होते हैं अगर आपको पता हो यह चीज fast moving electrons को क्या बोलते हैं electrons are called as beta particles अब fast moving electrons कहलो चाहे beta particles कहलो दोनों को अगर यह accelerate कर सकता इसलिए इस accelerating device का नाम क्या रखा गया है beta tron ठीक है beta tron क्यों कि इनको accelerate कर सकते है sorry इसको beta cyclotron नहीं बोलते इसको beta tron बोला जाता है 32 से beta cyclotron लेदिया beta tron दोनों की कुछ ना कुछ कमिया थी आज आज beta tron काम सिर्फ और सिर्फ एक basic method देखेंगे कि किस तरीके से क्या चीज़े यह यूज करके elektrons को accelerate करता है बाकि इसकी complete working बगएर हम कल देखेंगे तो देखो beta tron में होता क्या सिंक्रोट्रोण और साइक्लोट्रोण दोनों की कमिया थी कि दोनों ही elektron को accelerate नहीं कर पारे थी क्योंकि elektron का mass कम होता है अब उनहीं कमियां को दूर करने के लिए हमने एक नए accelerating device यूज में लेकिया है जिसका नाम था beta tron और beta tron का क्या था उन दोनों की कमी को पूरा करना मतलब electrons को high energy तक accelerate करना या आप ऐसे बोल सकते हो electrons को accelerate करना और देखो fast moving electrons जो तो बीटा particles बोला जाते हैं बीटा particles होते हैं कुछ भी नहीं होते हैं fast moving electrons सकते हैं ऐसे electron जो accelerate हो या जिनकी velocity बहुत हाई उनको बोला जाता बीटा particles तो ऐसा accelerator जो किनको accelerate करने हैं Weetat particles को aveet particles को accelerate करना इसलिए Beetat particles के नाम पिसका एक नाम रखा गया Beetatron, जहां Beetatron को शोकर diu- करना Beetatron को Is천 जो आझब को पताज लाओगा किवानु कि एलक्ट्रॉन को एक्जिलेरेटर करते हैं, वेटाणुस को यानी लेक्ट्रॉन खिलेरेटर करते हैं, सबसे पहले चीज इसके अदर वर्किंग क्या काम लेती थे को इलक्त्रिक विड अगर हम लगा रहे थे तो सिंक्रोट्रों और साइक्रोट्रों दोनों यह चीज बोल रहे थे कि अगर कितने इलेक्ट्रिक फिल्ड की स्ट्रेंट जांपें किसी पॉजिटिव आयन को एक्जिडरेट करनी है या ऐसे आयन्स को जिनका मास इलेक्ट्रों से जाद है तो वह क्या करते हैं सुफिशेंट अबांड के साइकल को कंप्लीट करके सर्कुलर पात पे घुमकर क्या लोस अनुशुरू हो जाता और अगर ऐसा कंडिशन आजा तो उसके बाद पार्टिकल को किसी टार्गेट के पर स्ट्राइकर में तो वह उसलास केसिस बजाते है तो अब क्या किया जाएगा यहां पर इलेक्ट्रिक फिल्ड पहले मतलब सिंक्रोट्रों में क्या क्या किया सिंक्रोट्रों में क्या किया अब सिंक्रोट्रों में क्या किया अब सिंक्रोट्रों में क्या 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 जाएगा वी को चेंज किया जाएगा वी इस नोट इक्वल स्ट्रों मतलब नगनेक्टिक फिल्ड को ही बदला जाएगा क्या से यहां मतिलब क्या हुआ है हम किसका करें उसकर लेक्ट्रेव क्या हती आप सबस्केंस पता है यह मेरे साब से सब्सक्राइब कर देता है किसी कोई को इनके उपर लपेट दिया जाता है जैसे कि अगर मेरे पास उसके पर मैंने क्या किया को लपेट दिया और इसको क्या कर दिया अब सब्क्राइब कर खेंगतुक्त को सब्सक्राइब मैं अगुणने प्रेंगनेटिशन सब्सक्राइब गरिए अगर के लिए सब्सक्राइब कर दिया न इदर क्या हुना कर लिए है। มेंगनिटिजम प्रोइट करवा रही है अब देखो इसको मैंगनेट को क्या कियो किसी इलेक्ट्रिक डिवाई से इकर बेसिक अब अपने को पता है एसी सोर्स की फ्रिक्वेंसी बदलती जा रही है जीश जीज के कारण इंदर को मिलेगा इसके को किया क्रण्त剛剛 स्चल रही पमाता और इस्सी सोर्स की पुरारिटी के बदलती जारी और इसके कारण्त क्या होता है नोनुपोम में नहीं लिखना यह चीज तो मैंने आपको बताया है रही कि की अगडर यानि कि कि तो AC वोल्ट सोर्स की बदल रही है मतलब पोईल में अने वाले करण्ट की एक बदलती जाहीं जिसके कारुब जो मेगनेक्टिक्ट होगा यह मैगनेट्स प्लक्स मिल रहा है चेंज्ज होगी और seventh की किबंभी चेंज और मुल 되면 आसे पाइनक produkt हुआ की इंधर सबस्जेदेयो इंधर सबस्क्राइज्ज है और समय झालब 1 B2 मुदै उसमें रिक्ष्स की लोगी करें तो आज के लिए इतना ही थैंक यू फू वोजिंग दिस लेक्चर